रेप पीड़िता और उसके भाई को दुष्कर्म आरोपी के घर वालों ने मारी गोली। यूपी के बरेली में रेप पीड़ित चौथी क्लास की छात्रा को दुष्कर्मी के खिलाफ थाने में मुकदमा दर्ज कराना जानलेवा साबित हुआ। रेप के आरोपी को पुलिस ने जेल भेज दिया तो उसके घर वालों ने रंजिश के चलते पीड़िता और उसके भाई को गोली मार दी। दोनों को गंभीर हालत में निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। अस्पताल में भर्ती इस किशोरी के साथ गाँव के ही एक युवक ने शौच पर जाते समय 10 दिसंबर को दुष्कर्म किया था। पीड़िता ने 10 दिसंबर को ही भमोरा थाने में एफआईआर दर्ज कराई दर्ज कराई थी, जिसके बाद पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया। तब से आरोपी सलाखों के पीछे है। इसी वजह से दुष्कर्म आरोपी के घर वाले पीड़ित से रंजिश मानने लगे और बीती रात मौका पाते ही उसे और उसके चचेरे भाई को गोली मारकर घायल कर दिया। मौके पर पहुँची पुलिस ने पीड़िता और उसके भाई को निजी अस्पताल में भर्ती करा दिया, जहाँ उनकी हालत खतरे में खतरे से बाहर है। वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। वारदात के बाद से आरोपी फरार है। एसपी ग्रामीण का कहना है कि आरोपी की तलाश में टीमें गठित कर दी हैं और जल्द ही आरोपी सलाखों के पीछे हो।
भमोरा का मामला है, क्या मामला है?
कल रात को आठ बजे करीब हम लोगों के पास सूचना आई, जिसमें गरर्रा गाँव है भमोरा थाना क्षेत्र में। वहाँ पर एक आदमी ने सूचना दी कि उसको गोली मार दी है और उसके पेट में गोली लगी। तत्काल मौके पे पुलिस पहुँची, भमोरा थाने से और सीओ महोदय खुद पहुँचे और उनको तत्काल यहाँ शहर में सिद्धि विनायक अस्पताल में लेके आया गया। जब मेरे द्वारा और और पूछताछ की गई तो ये सामने आया कि वहाँ गाँव में एक भट्टा है और भट्टे की ओनरशिप को लेके उनमें विवाद हुआ था दोनों पक्षों में। उसके बाद हाल ही में एक पक्ष के द्वारा अपनी बेटी उनकी उनकी बेटी के साथ रेप होने का मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें दूसरे पक्ष के एक आदमी को, हरेंद्र नाम के आदमी को, अभियुक्त को जेल भेजा गया। और कल वाली घटना में हरिंदर का ही जो भाई है एक और उसके और रिलेटिव्स उनके पास गए, मारपीट हुई, गाली गलौच हुई और उसी में उन्होंने बारह बोर से फायर किया। फायर में उनको गोली लगी है, लेकिन अभी उनकी हालत गंभीर नहीं है और ख़तरे से बाहर।